Good morning student, class 11th maths. हम कर रहे हैं चैप्टर नंबर 15 statistics और आज इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे 15.2 एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 6। क्वेश्चन नंबर 6 आपके पास गिवन है, find the mean and standard deviation using shortcut method. मतलब हम सबसे पहले क्या फाइंड करेंगे, मीन, फिर हम फाइंड करेंगे स्टैंडर्ड डेविएशन। तो मीन फाइंड करने के लिए हमें पर्टिकुलर एक मेथड दे के रखी है, उसका नाम दिया है शॉर्टकट मेथड। आपके पास गिवन ऑब्जर्वेशन क्या गिवन है, ये एक एक्स गिवन है, F it means frequency given है, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68। फ्रीक्वेंसी गिवन है 2, 1, 12, 29, 25, 12, 10, 4 एंड 5 गिवन है। अब शॉर्टकट मेथड में हमें सबसे पहले एक मीन एज्यूम करना रहता है और वो कहाँ से करते हैं, एक्स वाले इसमें से जो मिड टर्म रहती है। तो देखिए नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन कितने हैं, तो उसकी मिड टर्म हम ले लेंगे। टोटल डाटा कितने हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 9। तो बीच वाली वैल्यू कौन सी हो गई, फिफ्थ नंबर की, मतलब इधर से हमने 4 छोड़ दिए, पीछे से हमने 4 छोड़ दिए, तो मिड टर्म क्या बच रहा है, 64। मतलब ये एज्यूम मीन मिड वैल्यू हो गई और ये हमारे लिए क्या हो जाएगा, ए, मतलब एक्स की लाइन में सबसे मिड वाली वैल्यू। सपोज ये 8 होते तो हम फोर्थ या फिफ्थ दोनों में से कोई भी एक सपोज कर सकते थे, लेकिन यहाँ क्लियर कट मिड वैल्यू कौन सी है, 64। इट मीन्स कि हमने क्या एज्यूम करा, एज्यूम मतलब ए, क्या एज्यूम करा है, 64 मीन हो गया। और एच कितना हो गया, एच मतलब क्लास इंटरवल का डिफरेंस। अब क्लास इंटरवल तो गिवन नहीं है, लेकिन ये गिवन है। अब इसमें डिफरेंस कितने कितने का हमारे पास, देखिए हर जगह कितने कितने का डिफरेंस है, 1 1 का। तो here H equals to 1। Clear. We obtain the following table from the given data. अब हम टेबल में कन्वर्ट कर ले सबसे पहले। तो देखिए ये एक्स और ये एफ फ्रीक्वेंसी ऑलरेडी गिवन है, तो जो क्वेश्चन में गिवन है ऑलरेडी हम उसको एज इट इज़ लिख देंगे, राइट। सपोज जैसे 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68। फ्रीक्वेंसी हमने लिख दी 2, 1, 12, 29, 25, 12, 10, 4 एंड 5। सारी ऑब्जर्वेशन हमने एज इट इज़ क्वेश्चन के अकॉर्डिंग लिख दी। अब हम सबसे पहले यहाँ क्या निकालेंगे, वाई।
आप किसी और से भी डिनोट कर सकते हैं, मैंने इस कॉलम को y से डिनोट करा। तो y कैसे निकालते हैं यहाँ पे, x माइनस ए अपॉन में h। x क्या हो जाएगा ये माइनस ए, ए कितना है हमारे पास सिक्सटी फोर अपॉन में h मतलब वन, हमेशा याद रखना, राइट। डिफरेंस जो रहेगा वन, ये ए क्या है ये, तो हम सिक्सटी फोर हर एक में से माइनस करेंगे और माइनस करने के बाद जो वैल्यू आएगी वो हम यहाँ लिखेंगे, राइट। तो देखिए सबसे पहली वैल्यू है हमारे पास sixty minus sixty four divided by one, मतलब माइनस फोर बाय वन कितना आ रहा है माइनस फोर। क्लियर हो गई वैल्यू, माइनस फोर हो गई। अब है sixty one minus sixty four divided by one तो कितना आ रहा है माइनस थ्री, राइट। अब sixty two minus sixty four, one से डिवाइड करेंगे तो वही एज यूजुअल आएगा, तो sixty two minus sixty four minus two, फिर sixty three minus sixty four minus one, sixty four minus sixty four zero, sixty five minus sixty four plus one, sixty six minus sixty four plus two, sixty seven minus sixty four plus three, sixty eight minus sixty four plus four. ये आ गई वैल्यूज। ये क्या मिल गया हमें y। जो भी मिला है हम उसका क्या कर देंगे स्क्वायर। सबसे पहले क्या कर देंगे स्क्वायर। तो देखिए फोर का स्क्वायर कितना हो गया सिक्सटीन, थ्री का स्क्वायर नाइन, टू का स्क्वायर फोर, माइनस वन का स्क्वायर वन, जीरो का स्क्वायर जीरो, वन का स्क्वायर अगेन वन, टू का स्क्वायर फोर, थ्री का स्क्वायर नाइन एंड फोर का स्क्वायर अगेन कितना हो गया सिक्सटीन हो गया। अब आपके पास ये मिल गया y और ये मिल गया वाई स्क्वायर। एक बार f का मल्टीप्लाई y के साथ करेंगे तो ये कॉलम बनेगा, एक बार f का मल्टीप्लाई वाई स्क्वायर के साथ करेंगे तो ये मिलेगा। क्लियर। हम सबसे पहले क्या कर रहे हैं, f का मल्टीप्लाई y के साथ इन दोनों का। तो देखिए टू फोर जा एट, काय का माइनस का, वन का इंटू माइनस थ्री में करा माइनस थ्री, ट्वेल्व का इंटू माइनस टू में करा तो ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर माइनस का, ट्वेंटी नाइन का इंटू माइनस वन में करा माइनस का ट्वेंटी नाइन, फाइव का इंटू ज़ीरो में करा तो कितना आया ज़ीरो, ट्वेल्व का इंटू वन में करा ट्वेल्व, टेन का इंटू टू में करा ट्वेंटी, फोर का इंटू थ्री में करा ट्वेल्व, फाइव का इंटू फोर में करा ट्वेंटी। क्लियर हो गया। पहले मल्टीप्लाई कर दिया, हो गया सारा। मतलब सबसे पहले हमने किसका मल्टीप्लाई करा, y का वाई का हमने एफ में करा तो ये आ गया। अब वाई का मल्टीप्लाई करेंगे हम वाई स्क्वायर के साथ तो ये मिलेगा। देखिए टू का मल्टीप्लाई सिक्सटीन में करा प्लस का थर्टी टू, वन का नाइन में करा नाइन, ट्वेल्व का फोर में करा फोर्टी एट, ट्वेंटी नाइन का वन में करा ट्वेंटी नाइन, फाइव का इंटू ज़ीरो में करा ज़ीरो, ट्वेल्व का इंटू वन में करा ट्वेल्व, टेन का इंटू फोर में करा फोर्टी, फोर का इंटू नाइन में करा थर्टी सिक्स एंड फाइव का मल्टीप्लाई सिक्सटीन में करा इट मीन्स एटी। मल्टीप्लाई कर दिए, आपके पास कॉलम मिल गए। कितने और आगे कॉलम मिल गए? दो, एक एफ वाई और एक एफ वाई स्क्वायर। अब इनका टोटल देखिए ज़ीरो बता रहा, अपन चेक कर लेते हैं, पहले सारे माइनस वाले प्लस कर लेते हैं। कितने? नाइन और फोर कितना हो गया? थर्टीन और थ्री सिक्सटीन, सिक्सटीन और एट ट्वेंटी फोर, कैरी टू कितना हो गया? सिक्सटी फोर माइनस का। इधर के टोटल कर लेते हैं, टू और two four, two one three two five और वन सिक्स। अब प्लस का सिक्सटी फोर माइनस का sixty four, it means total कितना आएगा? ज़ीरो। मतलब इस कॉलम का टोटल कितना आया? ज़ीरो। आप देखेंगे कि अधिकतर जब इस तरीके के सम करेंगे तो मे बी पॉसिबल 99% इस कॉलम का टोटल अधिकतर ज़ीरो आता है, बट हमेशा ज़ीरो आए ये ज़रूरी नहीं, अधिकतर ज़ीरो आता है। ठीक है, अब हम इसको टोटल चेक कर लेते हैं। देखिए सिक्स और टू एट, एट और एट सिक्सटीन, सिक्सटीन और नाइन ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव और नाइन थर्टी फोर और two thirty six, six three carry, three और थ्री सिक्स, सिक्स और फोर टेन और टू ट्वेल्व, ट्वेल्व और वन थर्टीन, थर्टीन और फोर सेवनटीन और थ्री ट्वेंटी और एट ट्वेंटी एट आ गया टोटल टू एटी सिक्स। मतलब यहाँ पर आपकी टेबल क्या हो गई? कंप्लीट, राइट। अब देखिए सबसे पहले हम मीन फाइंड करेंगे। ये तो पूरी टेबल बन गई हमारी, हमारा मीन कितना आ रहा है, राइट। देखिए मीन का फॉर्मूला होता है शॉर्टकट मेथड से, X bar equals to A plus sigma F Y upon में एन इंटू में एच। अब ए हमने क्या सपोज करा था यहाँ पे, देखिए ए हमारा है सिक्सटी फोर और एच है हमारा वन। तो एज यूजुअल देखिए ए हमारा सिक्सटी फोर और एच वन, हम यहाँ पे वैल्यू पुटअप कर रहे हैं तो हमने रखा सिक्सटी फोर प्लस ये वैल्यू ऑलरेडी हमारे पास कितनी आई, ज़ीरो, ज़ीरो मिली तो हमने यहाँ लिख दी ज़ीरो अपॉन में एन, एन एन कितना है हमारे पास? सौ। कैसे पता चला? इसका जो टोटल करेंगे वो हमारे पास कितना आएगा? हंड्रेड आएगा, राइट। तो ये आ गया हंड्रेड इंटू में वन। तो ज़ीरो में किसी भी नंबर का मल्टीप्लाई करेंगे या डिवाइड करेंगे कितना आएगा? ज़ीरो, मतलब सिक्सटी फोर प्लस ज़ीरो कितना आ गया? सिक्सटी फोर। तो मीन आपका फाइनली कितना मिल गया? Sixty four. Now next, सबसे पहले अब हम क्या फाइंड करेंगे? वेरिएंस। क्यों वेरिएंस फाइंड करेंगे? स्टैंडर्ड डेविएशन फाइंड करने के पहले हम सबसे पहले क्या फाइंड करेंगे? वेरिएंस। तो वेरिएंस का यहाँ फॉर्मूला हो जाता है sigma square equals to H square upon में N square in bracket N into में sigma F Y square minus sigma F Y का होल स्क्वायर। तो देखिए सिग्मा स्क्वायर रखा, एच स्क्वायर मतलब वन का स्क्वायर डिवाइडेड बाय एन कितना है आपके पास? एन यहाँ है आपके पास हंड्रेड। एफ का जो टोटल आएगा वही आपका एन कहलाएगा। तो हंड्रेड का स्क्वायर करा तो और दो ज़ीरो लग गए। इन ब्रैकेट हंड्रेड इंटू में इसका टोटल है two eighty six minus zero का स्क्वायर, राइट। तो फाइनली देखिए आपके पास वैल्यू है ये double zero double zero into कितना है हंड्रेड, साथ में इंटू क्या बच रहा है टू एटी सिक्स, और ये तो ज़ीरो बचा। तो देखिए दो ज़ीरो से दो ज़ीरो डायरेक्ट कैंसिल हो गए, और ये जो दो ज़ीरो है उसकी जगह हम यहाँ क्या लगा देंगे पॉइंट, तो कितना आ जाएगा टू पॉइंट एट सिक्स। ये किसकी वैल्यू है? सिग्मा स्क्वायर की। क्लियर? सिग्मा स्क्वायर आपको समझ में आ गया कैलकुलेशन, कुछ भी नहीं करना है, जो फॉर्मूला है सिर्फ उसमें वैल्यू पुटअप करके सिंप्लीफाई करना है, नॉर्मल कैलकुलेशन करना है। तो वेरिएंस हमें मिल गया सिग्मा स्क्वायर 2.86। अब हमें क्या फाइंड करना है? स्टैंडर्ड डेविएशन। तो स्टैंडर्ड डेविएशन का फॉर्मूला होता है ओनली सिग्मा, मतलब स्टैंडर्ड डेविएशन का फॉर्मूला होता है ये ऐसा, मतलब हम वो वैल्यू काई में लिख देंगे अंडर रूट सिग्मा स्क्वायर, मतलब हमारे पास फॉर्मूला हो जाएगा सिग्मा बोलते हैं या फिर हम बोलेंगे अंडर रूट में वेरिएंस का स्क्वायर, वेरिएंस अंडर रूट में वेरिएंस। तो अंडर रूट में सिग्मा स्क्वायर रखेंगे तो बाहर कितना आएगा सिग्मा, मतलब अंडर रूट में हम वेरिएंस की वैल्यू रखेंगे तो कितना आया two point eight eight six. तो देखिए वन का स्क्वायर होता है वन, टू का स्क्वायर होता है फोर, राइट। तो इससे ये क्लियर है कि अगर हमारे पास टू है कब आएगा बाहर, अंदर बाहर जब फोर पॉइंट समथिंग हो तो टू आता है, यहाँ तो वन पॉइंट समथिंग है, मतलब डेफिनेटली ये टू से भी छोटा है। कितना छोटा है सपोज कर लिया हमने वन पॉइंट सिक्स नाइन वन। आप स्क्वायर मेथड से भी निकाल सकते हो, राइट। या फिर देखिए sixteen point one point six one point six, sixteen into sixteen कितना हो जाएगा सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स।
नाइन्टी सिक्स सिक्सटीन, कितना आया? Six five two fifty six. और ये क्या है? टू एटी सिक्स, मतलब वन पॉइंट सिक्स से भी बड़ा, तो वन पॉइंट सिक्स से बड़ा वन पॉइंट सिक्स नाइन लिख दो। अप्रोक्सीमेट भी आप यहाँ पे वैल्यू लिख सकते हो, राइट। तो यहाँ पर आपके पास वेरिएंस कितना मिला? Two point eight six. Standard deviation कितना मिला? One point six nine one. Mean कितना मिला? Sixty one. तो यहाँ पे हमने फाइनली देयरफॉर करके ये आंसर नोट डाउन कर दिया। Thank you.